हेलो स्टूडेंट्स तो देखिए, आज हम करने जा रहे हैं अपने चैप्टर इंडिगो जो कि चैप्टर नंबर फाइव है flamingo की बुक की प्रोज पार्ट का। उसका हम अपना सेकंड वीडियो लेके आए हैं। हम सेकंड इसलिए कह रहे हैं क्योंकि देखिए फ़र्स्ट वीडियो हमारा एक एक्सप्लेनेशन के तीन वीडियोस थे तो हम उसको एक ही कह दे रहे हैं क्योंकि अब चीज़ एक थी एक्सप्लेनेशन था लाइन बाय लाइन तो हम इसका सेकंड पार्ट लेकर के आ रहे हैं। देखिए, आज हम करेंगे समरी थीम टाइटल के बारे में डिस्कशन कैरेक्टर्स के बारे में डिस्कशन इन टेक्स्ट क्वेश्चन जो कि आपके एनसीईआरटी बुक के अंदर थिंक एज यू रीड के कॉलम में पड़े हुए हैं और इसके बाद हम करेंगे मैसेज ये हमें, ये जो चैप्टर है हमको क्या मैसेज देता है, हमको क्या सीखने को मिलता है इस चैप्टर से। तो चलिए शुरू करते हैं आज का चैप्टर और सबसे पहले हम चलते हैं समरी की तरफ। तो ये जो स्टोरी है ये लुई फिशर द्वारा लिखी हुई स्टोरी है और ये नरेट करती है गांधी जी के स्ट्रगल को पुअर पीजेंट्स ऑफ चंपारण के लिए जो उन्होंने इतना स्ट्रगल किया था। जो पीजेंट्स थे वो शेयर क्रॉपर्स थे इंग्लिशमैन के साथ और ये एक ओल्ड एग्रीमेंट के ज़रिए हो रखा था। पीजेंट्स को क्या करना पड़ता था? पीजेंट्स को प्रोड्यूस करना पड़ता था इंडिगो अपने 15 परसेंट लैंड में और पूरा का पूरा लैंड जो कि इंडिगो प्रोड्यूस होता था उसे लैंड लॉर्ड्स को दे देना होता था एज अ रेंट। लेकिन जब जर्मनी ने लगभग 1915 से 1917 के बीच में जर्मनी में जब इंडिगो सिंथेटिकली बनाने का सिस्टम निकाल लिया जो कि बहुत चीप था, इस चक्कर में जो ऑर्गेनिक इंडिगो जो कि ब्रिटिशर्स बनाया करते थे, इंग्लिशमैन बनाया करते थे, उसकी डिमांड मार्केट में गिर गई, जिसकी वजह से इंग्लिशमैन को काफ़ी लॉस होने लगा। इसके कारण देखिए ओल्ड एग्रीमेंट का अब कोई ज़रूरत नहीं थी क्योंकि उनको अब कोई इंडिगो नहीं चाहिए था क्योंकि उससे उनका लॉस हो रहा था अल्टीमेटली। ठीक है, तो अब पीजेंट्स को इन 15 परसेंट अरेंजमेंट से रिलीज़ करने के लिए उन्होंने एक प्लान ये सोचा कि इनको हम दे, इनको हम दे देते हैं कि कहते हैं कि आपको हम 15 परसेंट से अरेंजमेंट से रिहा कर देंगे, लेकिन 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 आपको कंपनसेशन फ़ी देनी पड़ेगी, आपको पैसे देने पड़ेंगे उसके लिए हमको, जिससे हम आप इस एग्रीमेंट से हमेशा के लिए निकल सकें। ज़्यादातर इलिटरेट पीजेंट्स थे, वो ज़्यादा जानते नहीं थे और उन्होंने जल्दी से साइन कर दिया क्योंकि उनके लिए बहुत ज़्यादा परेशानी की चीज़ थी। बाद में जब उनको पता चला जर्मनी के सिंथेटिक इंडिगो के बारे में, तो उन्होंने वो समझ गए कि हमारे साथ धोखा हुआ है और वो भी अपना पैसा पैसा चाहने लगे कि हमें वापस मिल जाए। गांधी जी अब तक राजकुमार शुक्ला के रिक्वेस्ट पर चंपारण में आ चुके थे और उन्होंने लगभग एक साल तक एक बहुत लंबी बैटल लड़ी पुअर पीजेंट्स के ज़रिए, इसमें उन्होंने बहुत कुछ किया, बहुत सारे पापड़ बेले, तब जाके उन्होंने इनको आज़ाद कराया। और आज़ाद क्या कराया, अल्टीमेटली जो सॉल्यूशन ये निकला था कि जो लैंड लॉर्ड्स थे, जो इंग्लिशमैन थे, उनको 25 परसेंट ऑफ द मनी जो कुछ भी उन्होंने डिसीव करके धोखाधड़ी करके चुराया था, वो पीजेंट्स को वापस करना था, पहला पॉइंट। सेकेंड पॉइंट ठीक, बस ये वापस करना था पैसा, क्योंकि उसके बाद और कुछ और कुछ पॉइंट नहीं था इसमें, ठीक है। इसके बाद हम देखते हैं एंड में फाइनली जस्टिस मिल गई उनको, और पॉलिटिकल और इकोनॉमिक स्ट्रगल करने के साथ साथ गांधी जी ने चंपारण को सोशल लेवल पे भी डेवलप किया। कैसे डेवलप किया? उन्होंने एजुकेशन, हेल्थ और हाइजीन जो कि पुअर पीजेंट्स का, उनको बेटर करने के लिए बहुत सारे कदम उठाए। तो इस तरह से बैटल ऑफ चंपारण जो है वो बहुत इंपॉर्टेंट बैटल बन जाता है इंडियन इंडिपेंडेंस की बैटल की तरफ जान जाने के लिए। तो ये थी हमारी छोटी सी समरी इस चैप्टर की। चलिए इसके बाद हम चलते हैं थीम की तरफ। तो देखिए थीम में तीन इंपॉर्टेंट बातें आती हैं, क्या क्या आती हैं देखते हैं। सबसे पहले आता है लीडरशिप, ठीक है। देखिए in this in the chapter Indigo the main theme covered by the author is that how an effective leadership can overcome any problem. Full stop. Here the leadership is shown by Mahatma Gandhi to secure justice for oppressed people through convincing argumentation and negotiation. तो इस चैप्टर इंडिगो में जो मेन थीम है वो है ऑथर का कि effective leadership can overcome any problem. अगर आपके पास कोई बहुत अच्छा लीडर है, ठीक है, तो आप किसी भी प्रॉब्लम, किसी भी समस्या से बाहर निकल जाएंगे। फॉर एग्जांपल यहाँ पे महात्मा गांधी थे जिन्होंने जस्टिस पाई, secure justice for oppressed people, परेशान लोगों के लिए, through convincing and convincing argumentation negotiation. Argumentation करके, नेगोशिएशन करके, बहुत सारी बातें करके, कोर्ट में जाके, ठीक है, कमेटी बनवा के, ये सब करके उन्होंने एक फाइनली एक उनको आज़ादी दिलाई इस शेयर क्रॉपिंग अरेंजमेंट से। तो अल्टीमेटली अगर एक अच्छी लीडरशिप हो तो आप अपने प्रॉब्लम से निकल सकते हैं। सेकंड पॉइंट देखिए, अगर अदर कंट्रीब्यूशन जो है हमारा सेकंड पॉइंट, उसका क्या मीनिंग है? उसका मीनिंग है in Indian independence movement numerous contributions were made by anonymous Indians, this chapter has thrown light on some of them. तो हमारे इंडिपेंडेंस मूवमेंट में ऐसे बहुत सारे नाम हैं जो हमेशा छुपे ही रह गए, कभी सामने नहीं आए। एनोनिमस का मतलब छुपे रह जाना, सामने ना आ पाना, ठीक है, या गुमनाम जैसे कहते हैं। The chapter has thrown light, और चैप्टर ने थोड़ा सा लाइट फेंकी है उनकी तरफ। लाइट फेंकने का मतलब टॉर्च फेंकना नहीं होता है, लाइट फेंकने का मतलब उन पर प्रकाश डाला है, ठीक है। इसके बाद देखिए इसका एग्जांपल अगर आप लिखना चाहें इसी में आप एक्सटेंड करके लिख सकते हैं। फॉर एग्जांपल राजकुमार शुक्ला। अब देखिए राजकुमार शुक्ला का एग्जांपल क्यों, क्योंकि देखिए इनका कहीं भी नाम नहीं आता है। आपने भी हिस्ट्री पढ़ी होगी अपने छोटे क्लासेस में, लेकिन इनका कोई नाम नहीं आता है एज अ फ्रीडम फाइटर। लेकिन सच्चाई तो ये है कि अगर राजकुमार शुक्ला गांधी जी के पास ना जाते होते तो ना ही शुरू होता चंपारण और ना ही फ्रीडम के लिए स्ट्रगल। चलिए इसके बाद करते हैं स्ट्रेंथ ऑफ यूनिटी, जो कि गांधी जी का फुल फिलोसफी थी, गांधी जी इस पर विश्वास रखे रखते थे और ये इस चीज़ पे भी बहुत ज़्यादा वो करता है। देखिए the chapter also shows that when we are united, ठीक है, when we are united we can defeat any power. जब हम यूनाइटेड होते हैं, जब संगठित होते हैं, तो हम किसी भी शक्ति को हराने की शक्ति अपने अंदर रखते हैं। और यही चीज़ गांधी जी को पता थी। और जब सारे लॉयर्स ने मिलकर के कहा था कि हम आपके साथ हैं गांधी, गांधी जी, तो उन्होंने कहा था कि battle of Champaran is won, यानी हम जीत चुके हैं, अब कोई शक नहीं है हमारे जीतने में, क्योंकि उनको पता था कि अब उनके अंदर, उनके पास यूनिटी आ गई है। चलिए थीम के बाद हम चलते हैं टाइटल की तरफ कि क्या जस्टिफिकेशन है इंडिगो टाइटल देने का इस तरह के एक्सर्प्ट का। चलिए The title Indigo focuses our attention on the issue of exploitation of indigo sharecroppers by the hands of cruel British planters and wealthy land wealthy Indian landlords. तो जो टाइटल है इंडिगो जैसे वो फोकस करता है हमारा अटेंशन किस इशू पर? Exploitation of indigo share cropper. देखिए मेन चीज़ यही है, exploitation of indigo share croppers पूरे में कहानी उसी के अराउंड रिवॉल्व कर रही है by the hands of cruel, और किन के द्वारा? ब्रिटिश प्लांटर्स के द्वारा या वेल्दी इंडियन लैंडलॉर्ड्स के द्वारा, ठीक है। The British compelled them through a long term agreement to plant indigo. जो ब्रिटिश थे उन्होंने कंपेल किया, उन्होंने फोर्स किया उन, उन, उन पीजेंट्स को एक लॉन्ग टर्म एग्रीमेंट के जरिए जिसमें वो इंडिगो प्लांट करते थे अपने फिफ्टी, फिफ्टीन परसेंट या three by twenty eight part of their land में, ठीक है, and surrender the entire harvest of indigo as rent. और जितना कुछ भी इंडिगो निकलता था, जितना कुछ भी इंडिगो पैदा होता था, ठीक है, वो पूरा का पूरा वो रेंट में दे देते थे। After the development of synthetic indigo by Germany, जब सिंथेटिक इंडिगो का डेवलपमेंट हो गया जर्मनी के द्वारा, the British planters extracted money from the peasants as compensation for being release from the 15% arrangement. तो अब इन्होंने नया तिगड़म निकाल के जो कहा कि हम आपको कंपन, हम आपको रिलीज कर रहे हैं 15% अरेंजमेंट से, आप हमको उसका पैसा दीजिए, ठीक है। The peasants who wanted their money back file civil suit, जो पैसा वापस चाहते थे, ठीक है, उन्होंने सिविल सूट फाइल कर दिया, उन्होंने एक कोर्ट में वो फाइल कर दिया, केस फाइल कर दिया। Rajkumar Shukla persuade Gandhi ji to take up the case of indigo share cropper. और राजकुमार शुक्ला ने क्या किया, परसुएट किया गांधी जी को कि आप आइए और हमारा केस जो इंडिगो शेयर क्रॉपर्स का केस है उसको आकर के देखिए क्या आप कर सकते हैं इसमें। नेक्स्ट पार्ट चलते हैं टाइटल का, पार्ट वही है, कंटिन्यूएशन है। So indigo share cropping exemplifies, example देती है the injustice of British and the Indians submission, submission यानी कि आत्मसमर्पण टू ब्रिटिश अथॉरिटी। तो इंडिगो शेयर क्रॉपिंग जो है वो एग्जाम्पल है इस चीज़ का कि किस तरह से ब्रिटिश जो है इनजस्टिस करती थी हमारे साथ और किस तरह से इंडियंस जो है अपने आप को पूरी तरह से आत्मसमर्पण करके बैठे थे, क्योंकि उनको लगता था कि हम तो बहुत पावरफुल हैं नहीं, हमारे पास तो कोई ताकत है ही नहीं। The Champaran movement that centred, यानी उसके अराउंड रिवॉल्व कर रहा था ऑन सेंट्रल अपलिफ्टमेंट, यानी ऊपर करना, इम्प्रूव करना ऑफ पीजेंट्स, ठीक है। तो चंपारण का मूवमेंट है वो सेंटर्ड किस चीज़ पे सेंटर्ड था, किस चीज़ पे बेस्ड था, इंडिगो शेयर क्रॉपिंग। अच्छा एक लाइन छूट गई मेरे ख्याल से। Champaran movement that centred on indigo share cropping led to social and cultural upliftment of peasants. तो चंपारण मूवमेंट जो है वो जो इंडिगो शेयर क्रॉपिंग पर बेस्ड था, उसके ऊपर सेंटर्ड था, उसने क्या किया, सोशल और कल्चरल अपलिफ्टमेंट किया। सोशल कल्चरल इसलिए किया क्योंकि उनका पहले तो इंडिगो शेयर क्रॉपिंग खत्म हो गई तो एक्सप्लॉयटेशन खत्म हो गया, तो पैसे ज़्यादा आने लगे। सेकंड, गांधी जी ने बहुत सारे स्कूल्स खोले थे, हॉस्पिटल बनवाए थे और भी बहुत तरह का सैनिटेशन वगैरह का काम किया था, तो उस वजह से इस तरह से भी कल्चरल डेवलपमेंट भी उनका हुआ।
Thus title Indigo is highly suggestive, बहुत सही टाइटल है, अप्रोप्रिएट टाइटल है, ठीक है। तो मेरे ख्याल तक समझ में आ गया होगा टाइप टाइटल। इसके बाद हम नेक्स्ट चलते हैं कैरेक्टर। देखिए कैरेक्टर के लिए मैंने एक छोटा सा यहाँ पे माइंड मैप बना रखा है, अगर आप इसका स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो आप ले सकते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए यहाँ पे सबसे पहले देखिए राजकुमार शुक्ला के बारे में हम देखते हैं। यहाँ पे देखिए कैरेक्टर लिखा हुआ है और यहाँ पे हम देखते हैं राजकुमार शुक्ला का क्या, क्या हम बात कर सकते हैं इसमें। तो चलिए, पुअर शेयर क्रॉपर, वो एक गरीब शेयर क्रॉपर था, who was victim of British landlord, और विक्टिम था ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स का, कि जिस तरह से वो लोग ऑपरेशन करते थे तो ऑपरेशन का विक्टिम था वो भी। ही वॉज इलिटरेट, वो पढ़ा लिखा नहीं था, but was very determined to fight against British who are exploiting them. लेकिन बहुत डिटरमाइंड था फाइट करने के लिए, लड़ने के लिए against British who are exploiting them, जो उनको एक्सप्लॉइट कर रहे थे। Request Mahatma Gandhi to help him, और महात्मा गांधी को उसने रिक्वेस्ट की कि आप आइए और हमारी हेल्प कीजिए। Played a major but anonymous role in Indian independence. तो देखिए बहुत इंपॉर्टेंट लाइन, सबसे इंपॉर्टेंट लाइन लास्ट वाली है कि उसने बहुत बड़ा रोल प्ले किया, उसके बिना तो चंपारण सत्याग्रह होता ही नहीं, लेकिन एक एनोनिमस रोल, उसका कहीं भी नाम नहीं आता है, ठीक है, आता भी है तो बहुत कम आता है, बहुत कम सुनने को मिलता है। तो ये रोल इन्होंने प्ले किया था। सेकेंड, महात्मा गांधी के बारे में मुझे बताने की ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन चलिए मैं कर, कर लेते हैं इसके बारे में डिस्कशन, क्योंकि आ जाता है कई बार तो फिर आपको लिखना पड़ेगा। तो Mohandas Karamchand Gandhi, also known as Mahatma Gandhi, studied law from London and was very intelligent, wise and perspective man. His fundamental principle were non violence and self reliance. उनका फंडामेंटल प्रिंसिपल था अहिंसा और आत्मनिर्भरता। He was key person in Champaran Satyagraha. Champaran Satyagraha के मेन आदमी वही थे, due to which share croppers were relieved from exploiting Britishers, जिसके कारण जो शेयर क्रॉपर्स थे उनको ब्रिटिशर्स के जो एक्सप्लॉइटिंग नेचर था उससे हमेशा हमेशा के लिए आज़ादी मिल गई थी। He was the key person in India independence and that is why earn the title of father of nation. तो वो जो थे वो एक मेन आदमी थे, की पर्सन थे किसमें, इंडियन इंडिपेंडेंस में, और उनको टाइटल मिला था फादर ऑफ द नेशन का। तो ऐसे आप लिख सकते हैं, कोई बहुत वो बड़ी बात मैंने आपको नहीं बताई है। इसके बाद देखिए कैरेक्टर फायर चार्ल्स फ्रियर एंड्रयूज का, जो आप जानते हैं एक ब्रिटिशर थे जो कि फिजी जा रहे थे, तो उनको रोका गया, रोकने की कोशिश की गई थी, लेकिन, लेकिन गांधी जी ने मना कर दिया और कहा नहीं रोकना नहीं है, हम खुद से लड़ेंगे, ठीक है। तो इसको देखते हैं। Charles Freer Andrews was, was <clears throat> यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इन ना ही नहीं होगा, इनको काट दीजिएगा, वॉज ए, ठीक है, ए होगा इंग्लिश पैसिफिस्ट, एक इंग्लिश, अ, शांतिवादी, शांति, अ, का प्रचार करने वाले इंसान थे, who became devoted follower of Gandhi. देखिए गांधी भी बहुत ज़्यादा शांति पसंद करते थे, अहिंसा पसंद करते, पसंद करते थे, और इसीलिए इनके इतने अच्छे ये फॉलोअर बन गए, क्योंकि गांधी जी तो अहिंसा के पुजारी थे। चलिए, he came to bid farewell, farewell to Gandhi before going on a tour to Fiji. और उन्होंने गांधी जी को एक फेयरवेल, एक बाय, लास्ट बाय कहने आया कहने आए थे अपने फिजी के टूर पर जाने फिजी आइलैंड्स जो आप जानते हैं एक देश है, उसके उसके टूर पर कुछ ऑफिशियल काम से जा रहे थे वो तो वहाँ जाने से पहले एक बार गांधी जी से मिलने आए थे। Gandhi lawyer friend insisted him to stay and help him in the battle of Champaran. तो ऐसा हुआ, आप समझ गए होंगे इसका मीनिंग कि उनको चाहा कि वही रुक जाएँ और उनको मदद करें। But Gandhi ji strongly oppose saying that they must rely on they must not rely on English man but on themselves to win the battle. तो गांधी जी ने इसका अपोज किया और कहा कि अरे तुम्हें तो अपने ऊपर रिलाई करना चाहिए, दूसरों पे रिलाई नहीं करना चाहिए। In this way Gandhi taught a lesson of self reliance to many such lawyers. और इस तरह से गांधी जी ने आत्मनिर्भरता का जो लेसन था वो बहुत सारे लॉयर्स को एक साथ सिखा दिया। चलिए, तो ये हमारा तो हो गया कैरेक्टर। कैरेक्टर के बाद हम आगे चलते हैं इन टेक्स्ट क्वेश्चंस की तरफ। और इन टेक्स्ट क्वेश्चन चलिए देखते हैं। Question number one, strike out what is not true. देखिए जो सही नहीं है उसको हमें स्ट्राइक आउट करना है, तो मैं ये ले लेता हूँ, ठीक है, which is not true in the following. तो देखिए Rajkumar Shukla was a share cropper, एक पॉलिटिशियन, डेलीगेट, ए लैंडलॉर्ड। तो आप जानते हैं कि शेयर क्रॉपर तो थे ही, डेलीगेट क्योंकि वहाँ पे आए थे। अब देखिए लैंडलॉर्ड और पॉलिटिशियन में कंफ्यूज नहीं हुई, हम बेस्ट ऑप्शन देखेंगे तो लैंडलॉर्ड बहुत ज़्यादा उसी से रिलेटेड है, लेकिन वो पॉलिटिशियन बिल्कुल भी नहीं हो सकते हैं। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, पॉलिटिशियन पे मार्क करेंगे। इसके बाद देखिए Rajkumar Shukla was poor, physically strong, illiterate. देखिए पुअर और इलिटरेट थे वो, लेकिन फिजिकली स्ट्रांग नहीं थे, तो हम इस पर यहाँ पे ऐसे मार्क कर देंगे। चलिए नेक्स्ट देखते हैं। देखिए अब क्वेश्चन क्वेश्चन आंसर आ गए हैं। तो why is Rajkumar Shukla described as being resolute. Resolute का मीनिंग आप जानते हैं कि डिटरमाइंड या परसिस्टेंट, ठीक है। तो आंसर जो हो जाएगा इसका, he had come all the way from Champaran district in the foot hills of Himalaya, जो कि फुट हिल्स ऑफ हिमालय में है, टू लखनऊ, ठीक है। चंपारण डिस्ट्रिक्ट से आए थे वो, पूरा फुट हिल्स ऑफ हिमालय से लखनऊ तक आए थे, ठीक है, to speak to Gandhi, Gandhi ji से बात करने के लिए। शुक्ला अकम्पनीड गांधी एवरीवेयर, और शुक्ला ने क्या किया, गांधी जी को हर जगह वो अकम्पनी करते थे, हर जगह अपने साथ लेकर के जाते थे। Shukla followed him to the ashram near Ahmedabad, और शुक्ला ने क्या किया, उसको फॉलो किया कहाँ तक, हर जगह तो जा ही रहे थे, अहमदाबाद का जो उनका आश्रम था वहाँ तक भी उनके पीछे पीछे चले गए थे। For weeks he never left Gandhi side, और हफ्तों तक उन्होंने गांधी का पीछा नहीं छोड़ा, उनके पीछे पीछे उनके साथ साथ चलते जा रहे थे। और यही कारण था कि एंड में उनकी इस तरह की बिहेवियर से हार करके, इम्प्रेस होकर के गांधी जी ने फाइनली कहा था कि ठीक है तुम मुझे कैलकाटा में मिलो, कैलकाटा से मुझे लेकर के जाना। और यही कारण है कि राजकुमार शुक्ला को रिसोल्यूट बोला जा रहा है, क्योंकि वो जिस काम के लिए आए थे वो लगे रहे लगे रहे, किसी भी तरह से उस काम को करवा लिया। चलिए क्वेश्चन नंबर टू के बाद हम देखते हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर वन ये था, क्वेश्चन नंबर टू हमने कर लिया। Question number three, why do you think servants thought Gandhi to be another peasant. तो क्यों आपको लगता है कि सर्वेंट्स ने सोचा होगा कि गांधी जो हैं वो एक दूसरे, एक और कोई पीजेंट है, पीजेंट यानी कोई दूसरे फार्मर है, छोटे फार्मर हैं।
तो इसका आंसर आप समझ सकते हैं। Shukla led Gandhi to Rajendra Prasad house. Rajendra Prasad के हाउस तक शुक्ला ने उसको लीड किया था, यानी वो जो फार्मर था, छोटा सा शेयर क्रॉपर था, उसने लीड किया था। The servants knew Shukla. Shukla को सर, सर्वेंट्स जो लोग थे वो लोग जानते थे क्योंकि वो बार बार आया करता था राजेंद्र प्रसाद के पास। और कैसे जानते थे? एक पुअर योमन। योमन का मतलब आपको मैंने बताया था स्टोरी में, एक छोटा farmer. Gandhi was also dressed in simple dhoti, लेकिन और गांधी जो थे वो भी एक सिंपल धोती में ड्रेस थे। He was the companion of peasant. और देखिए दो कारण थे, पहला तो वो एक सिंपल धोती में ड्रेस थे, जिसका मतलब है कि जो यूजुअली ये फार्मर लोग ही पहनते हैं, ठीक है। और सेकेंड चीज़ है कि he was a companion of peasant, और एक फार्मर के साथ ही आ रहा था, एक पीजेंट के साथ, एक शेयर क्रॉपर के साथ ही आ रहा, आ रहे थे वो गांधी जी, और इसीलिए उसको समझ लिए लोग कि ये, ये भी कोई पीजेंट होगा, क्योंकि इनको वो जानते नहीं थे कि गांधी जी कौन है, इसलिए उसको कोई दूसरा पीजेंट जान लिए। चलिए क्वेश्चन नंबर थ्री के बाद हम चलते हैं question number four. List the places that Gandhi visited between his first visit to Shukla and his arrival at Champaran. तो फर्स्ट मीटिंग, सॉरी विजिट नहीं, ठीक है। तो इन दोनों के बीच में क्या, कहाँ कहाँ वो गए, तो आप जानते हैं सबसे पहले वो लखनऊ गए हुए थे, ठीक है, लखनऊ। उसके बाद देखिए मैं एक बार पढ़ लूँ। Gandhi's first meeting with Shukla was at Lucknow, then he went to Kanpur and other parts of India. He return to his ashram near Ahmedabad. Later he went to Calcutta, Patna and Muzaffarpur before arriving at Champaran. ठीक है, तो आप समझ के होंगे, नहीं मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। वैसे भी पहली मीटिंग लखनऊ में हुई, उसके बाद वो कानपुर, जैसे उनको बताया गया, बताया था उन्होंने कि हम, हमारी यहाँ यहाँ पे ये ये जगह पे मीटिंग है, हमें मिलना है, एंड कुछ और पार्ट्स ऑफ इंडिया में गए। उसके बाद वो अपने आश्रम में गए जो कि अहमदाबाद में था। उसके बाद वो कैलकटा गए, कैलकटा से फिर वो पटना गए, ठीक है। पटना पहुंचने के बाद भी वो राजेंद्र प्रसाद के घर गए, वहाँ पे नहीं थे तो वो मुजफ्फरपुर गए और इन्फॉर्मेशन लेने, और उसके बाद फाइनली वो मोतीहारी गए जो कि चंपारण की कैपिटल थी। चलिए क्वेश्चन फोर के बाद हम चलते हैं क्वेश्चन फाइव की तरफ। What did the peasants pay the British landlords as rent? Peasants जो थे वो ब्रिटिश लैंडलॉर्ड्स को एज अ रेंट किस तरह से दिया करते थे, क्या दिया करते थे रेंट में? What did the British now want instead and why? और अब ब्रिटिश उनसे क्या मांग, क्या चाह रहे थे और क्यों चाह रहे थे? What would be the impact of synthetic indigo on the prices of natural indigo? तो जो सिंथेटिक, सिंथेटिक इंडिगो आया उसकी वजह से प्राइस नेचुरल इंडिगो का क्या हुआ, बढ़ा घटा सेम रहा, ठीक है। तो इसका आंसर देखिए क्या होगा। The peasants paid the British landlords indigo as rent. The British, देखिए इंडिगो दिया करते थे एज ए रेंट, आप जानते हैं। Now Germany had developed synthetic indigo, अब जर्मनी ने डेवलप कर लिया था, ठीक है, synthetic indigo. So the British landlords wanted money Wanted money as compensation for being release for from fifteen percent arrangement. तो अब क्या चाहते थे, पहले तो वो उनसे इंडिगो लिया करते थे, लेकिन अब वो पैसे चाहते थे एज ए कंपनसेशन, क्योंकि उन्हें वो फिफ्टीन परसेंट अरेंजमेंट से अब छोड़ रहे थे, उनको उससे अलग कर रहे थे। इसके बाद देखिए क्या इम्पैक्ट हुआ, the prices of natural indigo would go down due to synthetic indigo. Natural indigo बहुत सस्ता हो जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं क्योंकि जो चीज़ महँगी होती है, सॉरी, तो देखिए जो जब नेचुरल इंडिगो कोई ख़रीदेगा नहीं, क्योंकि देखिए उस समय सिंथेटिक इंडिगो आ गया था, वो बहुत सस्ता हो गया था, तो सीधी सी बात है नेचुरल इंडिगो को भी ये लोग सस्ता करेंगे, इसलिए सस्ता करेंगे क्योंकि क्योंकि उसको भी बिकवाना है, और मेन चीज़ क्योंकि जो सस्ता होगा वही बिकेगा, तो इसलिए यहाँ पे जो है प्राइस नीचे जाएगा। लेकिन यहाँ पे सस्ता करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि अल्टीमेटली जो कॉस्ट लग रही है इसको ग्रो करने में, प्रोसेस करने में वो ज़्यादा लग रही है, और बिक कम में रहा है, तो सीधी सी बात है लॉस ही होगा। इसे सस्ता करने से कोई फ़ायदा नहीं होगा, लेकिन हाँ प्राइस ज़रूर नीचे जाएगी। उसके बाद क्वेश्चन फाइव के बाद क्वेश्चन सिक्स हम देखते हैं। The events in this part of the text illustrate Gandhi's method of working. जो इवेंट्स हुए उन्होंने गांधी का किस, गांधी किस तरह से काम करते थे ये चीज़ को बताया। Can you identify some instances, क्या आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं कुछ ऐसे instances of this method and link them to his idea of satyagraha and non violence. तो उसके कुछ कुछ आइडेंटिफाई करिए इंस्टेंसेस और उसको आइडिया ऑफ सत्याग्रह और नॉन वायलेंस से लिंक करिए। तो देखिए इसका आंसर क्या हो जाएगा, Gandhi Gandhi's politics were intermingled intermingled with day to day problems of millions of people. तो गांधी की पॉलिटिक्स जो थी वो इंटरमिंगल यानी जुड़ी हुई थी, गुथी हुई थी आपस में, with day to day problems of millions of people. जो रोज़मर्रा की समस्याएँ जो हज़ारों हज़ारों लोगों को, करोड़ों लोगों को मिल हो रही थी, उनके लिए उन, उन, उनके ऊपर बेस्ड थी। फॉर एग्जांपल जो रोज़ समस्या उनको हो रही थी इंडिगो शेयर क्रॉपर्स को, उनकी खुद की ज़मीन नहीं थी, तो उसके लिए उन्होंने लड़ा, उनसे उनका पैसा वापस कराया, और बाद में आप जानते हैं कि ज़मीन भी उनको वापस मिल गई थी। ही अपोज अनजस्ट लॉज, वो अपोज करते थे अनजस्ट यानी जो गलत लॉ हुआ करते थे। He was ready to court arrest for breaking such laws and going to jail. ठीक है, ही वॉज रेडी फॉर वो अरेस्ट होने के लिए तैयार थे इस तरह के लॉज को ब्रेक करने के लिए, यहाँ तक कि अरेस्ट होने के लिए तैयार तो थे ही, जेल जाने तक के लिए भी रेडी थे, उनको कोई समस्या नहीं थी अगर उन्हें कोई इस तरह का गलत लॉ ब्रेक करने के लिए अगर ऐसा कुछ किया जाए। द फ़ेमस दांडी मार्च, अब देखिए इसने इंस्टेंस दिया ना, ठीक है, तो इंस्टेंस में आप लिख सकते हैं famous Dandi march to break the salt law is another incident. तो देखिए सॉल्ट लॉ क्या था, एक अनजस्ट लॉ था, गलत लॉ था, सॉल्ट के ऊपर इतना नहीं होना चाहिए जितना उसका फीस लग, फीस लगा दी थी, ठीक है, टैक्स लगा दिया था, तो वो नहीं होना चाहिए। तो वो सॉल्ट लॉ को ब्रेक करने के लिए उन्होंने पूरी हिम्मत कर दिखाई और कोर्ट अरेस्ट से भी नहीं डरे कि अगर कोई सामने आता है मुझे कोई अरेस्ट कर लेगा, ठीक है, तो उससे भी नहीं डरे और फेमस दांडी मार्च को अंजाम दिया।
The resistance and disobedience was peaceful and fight for truth and justice. The resistance, जो रेजिस्टेंस थी, ठीक है, और जो डिसोबीडियंस थी वो पीसफुल, वो हमेशा शांति से शांति से होती थी इनकी। ऐसे नहीं होगी कि बहुत ज़्यादा पर वो कर रहे हैं कि धरना कर रहे हैं तो उसमें तोड़ा ताड़ी भी कर रहे हैं, चीज़ों को तोड़ रहे हैं या सड़कें जाम कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं हुआ करता था। And fight for truth and justice, ठीक है, was peaceful and fight for truth. और लड़ाई किस चीज़ की होती थी? ट्रुथ के लिए और जस्टिस के लिए लड़ाई होती थी, सच्चाई के लिए और न्याय के लिए लड़ाई होती थी। This was link directly to his ideas of satyagraha and non violence. और इस तरह से ये चीज़ लिंक होती है डायरेक्टली उनके जो आइडियाज़ थे सत्याग्रह और नॉन वायलेंस के। चलिए क्वेश्चन नंबर सिक्स करने के बाद क्वेश्चन नंबर सेवन की तरफ चलते हैं। Why did Gandhi agree to इस settlement of twenty five percent refund for farmers? तो देखिए पहले फिफ्टी परसेंट बोला था लेकिन फाइनली वो ट्वेंटी फाइव परसेंट पे ही सेटल हो गए थे, तो ऐसा क्यों हुआ? तो देखिए आंसर इसका क्या होगा। फॉर गांधी, गांधी के लिए the amount of the amount of the refund, जो अमाउंट है रिफंड का वाज लेस इंपॉर्टेंट, वो लेस इंपॉर्टेंट था देन द फैक्ट, इस फैक्ट के मुकाबले that the landlords had been forced to return a part of their money. सबसे पहली चीज़ है फैक्ट कि उनको कुछ पैसे वापस करने पड़े हैं, <clears throat> यानी वो गलत प्रूव हुए हैं, और गलत प्रूव होने के कारण and with it part of their prestige, और इतनी जो वो लोग बहुत राजाशाही करते थे तो उस, उनकी इज्जत भी थोड़ी सी कम हो गई है कि इन लोग ने चोरी की थी, इन लोग ने धोखाधड़ी की थी, धोखाधड़ी से पैसे कमाए थे, तो उनकी थोड़ी सी प्रेस्टीज जो है, इज्जत रिस्पेक्ट को बोलते हैं, वो भी कम हो गई है। So he agreed to settlement of twenty five percent refund to the farmers, और इसीलिए वो ट्वेंटी फाइव परसेंट रिफंड के लिए एग्री कर गए। चलिए क्वेश्चन सेवन के बाद हम चलते हैं क्वेश्चन एट की तरफ। How did the episode change the plight of peasants? तो देखें कि किस तरह से उनका जो सिचुएशन थी वो चेंज हो गई इस एपिसोड ने, किस तरह से उनकी सिचुएशन को बेटर किया, किनकी, पीजेंट्स की सिचुएशन को। The peasants were saved from spending time and money in on court. तो कोर्ट पे ये लोग बार बार इतना समय लगा रहे थे, इतना पैसा लगा रहे थे उन लॉयर्स को पैसा देने में, तो वो पूरी तरह से बच गया, वो एकदम उसका खर्चा नहीं हुआ, ठीक है। और इसके अलावा after some years the British planters gave up control of their states and these now reverted to the peasants. और कुछ समय बाद जो ब्रिटिशर्स थे उन्होंने अपने जो स्टेट्स था उनका कंट्रोल छोड़ दिया, और इसके बाद क्या हुआ, वो फाइनली पीजेंट्स के बाद चले गए। और इसकी वजह से क्या हुआ, इंडिगो शेयर क्रॉपिंग डिसअपियर, वो पूरी तरह से डिसअपियर हो गई, बंद हो गई। <clears throat> इसके बाद देखिए हम मैसेज की तरफ चलते हैं, अपने फाइनल पार्ट जो है पोएम का, ठीक है। और इसको हम देखते हैं क्या है। The message story is the story Indigo highlights the unequal economic system that existed during colonial British rule. तो क्या चीज़ को हाईलाइट करती है, जो अनइक्वल इकोनॉमिक सिस्टम जो कॉलोनियल ब्रिटिश रूल के टाइम पे रहा करता था। It resulted in Indian peasants suffering while British planters exploited them. तो ये रिजल्ट होता था, इसमें क्या होता था प्रॉब्लम क्या थी इसमें? इसमें पीजेंट सफ़र करते थे, परेशान होते रहते थे, ठीक है, इनको दर्द होता रहता था while British planter exploited them जबकि ब्रिटिश प्लांटर उनका शोषण करते रहते थे, करते रहते थे बिना सोचे। It also highlights the importance of Gandhi's decision to take up their case which expose the unjust system और ये इस चीज़ को भी हाईलाइट करता है, ये चीज़ भी मैसेज देता है ये कि क्या चीज़ गांधी जी ने जो इनका केस लिया और उस अनजस्ट सिस्टम को एक्सपोज किया तो इस चीज़ को भी, इसका भी कितनी इंपॉर्टेंस थी गांधी का ये केस लेना, इस चीज़ को भी ये चीज़ चैप्टर जो है सामने लाता है। इसके बाद चलिए, ये तो हमारा चैप्टर हो गया कंप्लीट। इसके बाद आपको पीडीएफ नोट्स जो हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप देख लीजिएगा। इसके अलावा आपको जो कुछ लॉन्ग आंसर्स पीडीएफ मैं आपको देता हूँ हर उसमें, वो भी आपको मिल जाएंगे, तो वो भी आप नीचे डाउनलोड करके उनको ट्राई करिएगा और मुझे पूरी उम्मीद है आप कर लेंगे। चलिए, तो आज के लिए इतना ही। V S S T Kapoor channel पर आप ऐसे जुड़े रहिए, आप ऐसे प्यार देते रहिए और बाकी तो चल रहा है ये आगे पोएट्री वाला भी देखते रहिए। चलिए, thank you.